हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
हेलो दोस्तों, मैं मनोज कुमार आपका StudyIQ IAS Hindi channel पर स्वागत करता हूं। आज हमारा जो TopicToday है उस पर हम चर्चा करेंगे मुद्रा अपस्फीति के बारे में। अभी हाल ही में चर्चा में रहा है, हमारे RBI के गवर्नर ने इसके बारे में एक विशेष टिप्पणी की है कि मुद्रा अपस्फीति इस समय हमारे लिए एक चर्चा का विषय बना हुआ है, ठीक है ना। तो आज हम इस मुद्दे पर चर्चा करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि मुद्रा अपस्फीति होती क्या है, यह चर्चा में क्यों है और इसका हमारी अर्थव्यवस्था से क्या संबंध है, ठीक है ना दोस्तों। आज का टॉपिक है और इसमें सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, आपको जानना चाहिए कि StudyIQ IAS Hindi आप लोगों के लिए एक नया पहला P2I बैच 2024 के लिए टारगेटेड स्टार्ट करने जा रहा है और इसका उद्देश्य है कि 2024 में आपको प्रारंभिक परीक्षा पर, मुख्य परीक्षा पर विशेष ध्यान देते हुए, जिसमें आपकी regular classes, mentorship, test series, answer writing practice, इन सब के माध्यम से हमारी टीम आपको सफलता दिलाने के लिए भरसक प्रयास करेगी और बिल्कुल न्यू पैटर्न के आधार पर। इसमें देखेंगे तो आपको, आपको बता दें दोस्तों कि प्रारंभिक परीक्षा से पहले यानी कि जून से लेकर के आपके जनवरी तक हम प्री और मेंस दोनों पर फोकस करेंगे और जून आपके जनवरी से लेकर के मई तक पूरी तरह से डेडिकेटेड प्रारंभिक परीक्षा के लिए वर्क करेंगे, जिसमें टेस्ट सीरीज से लेकर के रेगुलर क्लास सब कुछ शामिल होंगी। और फिर उसके बाद हम जो स्टार्ट करेंगे प्रारंभिक परीक्षा के रिजल्ट के बाद में 3 से 4 महीने का प्रोग्राम होगा मेंस के लिए, वो होगा आपका रेजिडेंशियल प्रोग्राम, यानी जिसमें दिल्ली में हम आपको बुला करके आपको पूरी की पूरी तैयारी करवाएंगे, पूरे समय पर आपको ढंग से गाइड करेंगे, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस सब कुछ कराया जाएगा। मेंस एनरिच्ड प्रोग्राम कहते हैं उसको, जो कि रेजिडेंशियल प्रोग्राम होगा, जिसमें आपको रहने खाने की व्यवस्था की चिंता की कोई बात नहीं है, वो सब हमारा इंस्टीट्यूट देखेगा, ठीक है ना। तो वो बैच स्टार्ट कर रहे हैं और ये बैच दोस्तों 19 जून से शुरू हो रहा है शाम को 6 बजे से, और एक्चुअल फीस इसकी जो है वो है 70,000, अगर आप ध्यान देंगे तो, ठीक है ना, 70,000 है। और अगर एम के लाइव कोड इस्तेमाल करेंगे तो ये फीस आपकी हो जाएगी पूरे 2 साल की वैलिडिटी के लिए 29,999 रुपये, ठीक है ना। लेकिन टारगेट क्या है 2024 दोस्तों, ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये आपके लिए, पूरे डेडिकेशन के साथ ये बैच आपको उपलब्ध हो रहा है। ओके, तो चलिए अपने दो टॉपिक पर बढ़ते हैं, बहुत समय बहुत कम है। आज टॉपिक है कि चर्चा में क्यों है मुद्रा अपस्फीति।
disinflation कहा जाता है। क्या कहा जाता है? disinflation. और जो लोग मुझसे जुड़ना चाहते हैं मुझसे जुड़ सकते हैं। Manoj Kumar code M K live, Telegram channel है मनोज कुमार 2.0 और ये मेरी मेल आईडी है Manoj dot Kumar one at the rate study I Q dot com, ठीक है ना। तो आज हम इस मुद्दे पर चर्चा कर रहे हैं। टूडे जो हमारा टॉपिक है यही हमारा एक आज का इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसके बारे में सभी पहलुओं को हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। ये रहा सबसे पहला टॉपिक, मुद्रा अपस्फीति चर्चा में क्यों है। ये देखिए, अभी RBI ने, आपके गवर्नर हैं शशिकांत दास, उन्होंने कहा कि disinflation to be slow and long, यानी कि मुद्रा अपस्फीति भारत में अभी भी कैसी रहेगी, इसकी प्रक्रिया धीमी और लंबी होगी, ठीक है ना। जो मुद्रा स्फीति का जो लक्ष्य है, यानी कि महंगाई का जो लक्ष्य है, वो चार प्रतिशत अभी मध्यम और दीर्घ अवधि में पूरा होने की संभावना है, यानी कि अभी मध्यम अवधि लगेगी पूरी की पूरी, ध्यान रखना, ओके। तो चार प्रतिशत का जो inflation यानी कि मुद्रास्फीति का जो लक्ष्य है वो अभी हमें समय लगेगा, मध्यम अभी मीडियम टर्म अभी हमको लगेगा, ये उन्होंने कहा है। ये आज का पेपर का न्यूज है। चालू वित्त दो वर्ष 2023-24 के लिए मुद्रास्फीति का अनुमान जो है पांच दशमलव एक प्रतिशत अभी अनुमान लगाया गया है, जो कि लक्ष्य से अभी कभी जा, कहीं ज्यादा है, क्योंकि लक्ष्य क्या है हमारा फोर परसेंट और अभी मुद्रास्फीति यानी कि महंगाई जो है अभी हमारा अनुमान कितना है फाइव पॉइंट वन परसेंट, ठीक है ना, जो कि काफी लक्ष्य से काफी ऊपर है, ये उन्होंने बात कही है। साथ ही मौद्रिक नीति समिति यानी कि जो RBI की मौद्रिक नीति है जिसमें इन सब चीजों को देखा जाता है, जो आपकी बाजार की मुद्रास्फीति और बाजार में मुद्रा और पूंजी का जो विनियमन होता है उसको रेगुलेट करने के लिए नीति बनाती है, वो होती है आपकी मौद्रिक नीति समिति। इसने बताया कि मध्यम अवधि में मुद्रास्फीति का जो लक्ष्य है वो चार प्रतिशत तक कम करना है, ठीक है ना। ये एक डिसाइड किया हुआ फैक्टर है और इसको समझ लीजिए कि इससे दो से छह प्रतिशत के बीच रखने का काम सौंपा गया है। किसको? मौद्रिक नीति समिति को। एक्चुअली में मौद्रिक नीति समिति का जो कंसेप्ट टारगेट है वो है फोर परसेंट। ये हमारा inflation होना चाहिए और इसके साथ में प्लस माइनस टू परसेंट लेकर के चलते हैं, यानी कि चार प्रतिशत से दो प्रतिशत माइनस भी हो सकता है, दो प्रतिशत प्लस भी हो सकता है, इसीलिए दो से छह प्रतिशत के बीच का ये लक्ष्य रखा गया है दोस्तों। क्लियर है? Four percent plus minus two.
ये मुद्रास्फीति का लक्ष्य है। अब बात आती है कि मुद्रास्फीति क्या जीरो नहीं किया जा सकता है? बात समझिएगा, वो हम बाद में चर्चा करेंगे, इसके बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे। पहले हम बात कर रहे हैं कि ये चर्चा में क्यों है। तो बात समझिए कि उन्होंने ये कहा, तो यहां से दो बातें निकल करके आ रही हैं। एक बात ये निकल के आ रही है कि हमें अपस्फीति जो है ये एक लंबी और धीमी प्रक्रिया है और उसके माध्यम से हमें मुद्रास्फीति का जो लक्ष्य चार प्रतिशत है उसमें थोड़ा सा समय लगेगा उसको लाने में, ठीक है ना। इसका मतलब है अपस्फीति और मुद्रास्फीति दोनों को समझना होगा। ओके दोस्तों, ध्यान रखिएगा, ये तो स्टेटमेंट दे दिया, अब ये है क्या, किस तरीके से है और मुद्रास्फीति के साथ इसका क्या संबंध है, इसके बारे में जानने की कोशिश करते हैं। ठीक है, ये देखिए मुद्रा अपस्फीति क्या है और मुद्रास्फीति से इसका क्या संबंध है। जब तक इसको नहीं जानेंगे तब तक आप समझ नहीं पाएंगे अपस्फीति क्या है। मुद्रास्फीति यानी inflation का मतलब होता है वस्तुओं और सेवाओं की कीमतों में होने वाली वृद्धि, यानी सामान्य स्तर की जो कीमत होती है उससे ऊपर जब कीमतें जाती हैं तो उसे महंगाई या मुद्रास्फीति कहते हैं। या कह सकते हैं दोस्तों, मुद्रा वस्तुओं के सापेक्ष मुद्रा के मूल्य में कमी होना, यानी कि उसकी क्रय शक्ति कम होना, पैसे की कीमत कम हो जाना वस्तुओं के सापेक्ष। जैसे आप कोई वस्तु खरीदने जाते हैं, उसका अगर सौ रुपए की है और कुछ समय बाद उसकी कीमत एक सौ दस रुपए हो जाती है, तो इसका मतलब क्या है कि वस्तु हो गई महंगी और वो सौ रुपए की कीमत घट गई क्योंकि वो उस वस्तु को नहीं खरीद पा रही, अब उसके लिए एक सौ दस रुपए देने पड़ रहे हैं। तो वस्तु की कीमत जब बढ़ती है, ध्यान रखिएगा, तो समझ लीजिए कि मुद्रा की जो कीमत है वो घटती है। इसे कहते हैं मुद्रा स्फीति। साधारण शब्दों में कहा जाए तो दोस्तों यही है महंगाई। ध्यान रखना दोस्तों, क्या है महंगाई, इसी को कहते हैं। अब बात आती है कि अपस्फीति क्या है, तो उसको समझने से पहले एक चीज मैं समझा देना चाह रहा हूं, उसको समझ लीजिए, उसके बाद समझ में आ जाएगा। यह है किसी भी वस्तु की सामान्य कीमत स्तर। क्या है? सामान्य कीमत स्तर, किसी भी वस्तु का यह सामान्य कीमत स्तर है। ठीक, अब कंडीशन क्या होती है, जब इस कीमत स्तर से आपकी कीमतें बढ़ती हैं, ये कीमतें बढ़ रही हैं, वस्तुओं की कीमतों में जब वृद्धि होती है दोस्तों, ध्यान रखिएगा, तो इसे हम कहते हैं inflation.
यानी कि मुद्रास्फीति जब इस कीमत से ऊपर बढ़ती है, अगर यहां पर सौ रुपए थी और ये बढ़ करके एक सौ दस रुपए हो रही है, एक सौ बीस रुपए हो रही है, तो इसका मतलब महंगाई बढ़ रही है। तो इससे हम कहते हैं inflation. क्लियर हो गया? जब कीमत बढ़ती है, महंगाई बढ़ती है, तो आम आदमी को समस्या होती है, इसमें कोई शक नहीं, आपको हमको सबको समस्या होगी ही होगी, ठीक। इसीलिए क्या किया जाता है कि RBI और सरकार हर चीज वो क्या करती है कि इसकी कीमतों को नीचे लेकर के आती है, इसकी कीमतों को नीचे लेकर के आती है। तो इसी समय सोचिए कि हम क्या करते हैं कि इसको हम किसी भी कारण से, जिन कारणों से महंगाई बढ़ी है उन्हीं कारणों को हम नियंत्रित करते हुए इस कीमत को सामान्य स्तर पर लाने की कोशिश करते हैं, यानी मुद्रास्फीति को नीचे लेकर के आना, बढ़ी हुई कीमतों को घटा करके नीचे लाना, और इस प्रक्रिया को कहते हैं disinflation. ध्यान रखिएगा, क्या कहते हैं? disinflation. इसी को कहते हैं अपस्फीति। तो यही है मुद्रा अपस्फीति, वस्तुओं और सेवाओं की कीमतों को कम करना, यानी कि सामान्य स्तर पर लेकर के आना, यानी कि बढ़ी हुई कीमतों को घटा करके कहां लाना? नीचे, सामान्य स्तर पर। मंदी की ओर लेकर नहीं जाना है, ध्यान रखना, मंदी के नीचे जाएगा तो कुछ और हो जाएगा। तो अपस्फीति समझ में आ गई? इसका मतलब है कीमतों को सामान्य स्तर पर लाने की प्रक्रिया ही क्या है? अपस्फीति होती है दोस्तों। इसलिए चर्चा में है कि यदि बहुत ज्यादा महंगाई रही, जो कि चार परसेंट का लक्ष्य है हमारा, तो हमारा लक्ष्य क्या है? फोर परसेंट का लक्ष्य है inflation का, प्लस माइनस टू, और इस समय चल कितना रहा है? फाइव पॉइंट वन परसेंट चल रहा है, और इसको हमें नीचे लेकर के आना है, जिसके लिए RBI के गवर्नर शशिकांत दास ने कहा कि अभी इसमें थोड़ा सा समय लगेगा इसको नीचे लाने के लिए, ठीक है ना, समय लगेगा। बात क्लियर हो गई, समझ में आ गया? तो यही मुद्दा है जो आपको समझना है दोस्तों। ओके, दोनों में यानी कि यहां पर कीमतें बढ़ती हैं और उन बढ़ी हुई कीमतों को नीचे लाने की प्रक्रिया अपस्फीति कहलाती है। ओके, चलिए अब बात आती है कि ये तो हमने समझ लिया कि सारी चीजें हैं, लेकिन क्या महंगाई चार प्रतिशत हो या दो प्रतिशत हो या छह प्रतिशत हो, क्या ये जरूरी है? होना चाहिए, कीमतें नहीं बढ़नी चाहिए भाई। लेकिन आपको बता दें कि मुद्रास्फीति, मुद्रास्फीति अगर चार परसेंट के आसपास है, ध्यान रखिएगा, मुद्रास्फीति अगर चार परसेंट के आसपास है तो इसे किसी भी अर्थव्यवस्था के लिए एक टॉनिक माना जाता है।
टॉनिक। क्योंकि अगर हर साल आपकी इनकम में वृद्धि ना हो, आपके उत्पादन में वृद्धि ना हो, ठीक है ना, आपकी जो जरूरतें हैं उनको पूरा करने के लिए संसाधन ना मिले, तो आप क्या होगे? बोर हो जाओगे। हर साल उतने ही पैसे मिलते हैं, उतने ही बच्चे आते हैं, उतने ही माल बिकता है, उतनी ही सब कुछ होता है। तो कुछ समय के बाद आप बोर होने लगोगे, यार कुछ है ही नहीं, पॉजिटिव कुछ है ही नहीं। अगर कीमतें ना बढ़ें तो क्या होगा? सब कुछ दुनिया रुकी रुकी सी लगेगी, फिर ग्रोथ नहीं होगी। ग्रोथ होने के लिए आपको ज्यादा उत्पादन और ज्यादा क्या चाहिए? इनकम चाहिए। ग्रोथ नहीं होगी तो हमें और चीजों की जरूरतें जो चाहिए वो नहीं हो पाएंगी। अगर उतना ही पैसा होगा तो आपका मकान नहीं बनेगा, उतना ही पैसा होगा तो बच्चे अच्छे स्कूल में नहीं जा पाएंगे, उतना ही पैसा होगा तो सोचिए कि आप अच्छे संसाधनों को नहीं जुटा पाएंगे। तो आपको एक्स्ट्रा इनकम करने के लिए क्या चाहिए? थोड़ी सी उत्पादन भी बढ़े, बाजार में डिमांड भी बढ़े, कीमत भी बढ़े। इसलिए एक लिमिटेड लेवल पर मुद्रास्फीति यानी महंगाई अच्छी मानी जाती है। कहते हैं ना, कुछ दाग अच्छे होते हैं। तो दोस्तों उसी तरीके से थोड़ी सी महंगाई यानी थोड़ी सी inflation अच्छी होती है। इसलिए टारगेट जीरो परसेंट करने का नहीं है, बल्कि क्या है, नीचे लाने का, मतलब इस स्तर तक लाने का है। ठीक है ना, क्लियर हो गया एवरीबॉडी? ये हमारा कंसेप्ट है और इसीलिए इसका कंसेप्ट क्या रखा है, प्लस माइनस टू परसेंट इसको रखा गया है, प्लस माइनस टू परसेंट इसको रखा गया है। एवरीबॉडी इट इज ओके। अब बात आती है अगर ये नहीं हुआ तो, इसका मतलब है अगर हम इसको कंट्रोल नहीं कर पाए तो inflation ज्यादा रहेगा, और inflation ज्यादा रहेगा, महंगाई ज्यादा रहेगी, तो फिर हमको प्रभावित करेगी। ज्यादा महंगी चीज भी हमारे लिए समस्या है। तो कैसे है ये देखिए, मुद्रास्फीति का क्या प्रभाव, अपस्फीति का क्या प्रभाव होगा, सिंपल सा समझ लीजिए। मुद्रा अपस्फीति का मतलब है कि यदि हम मुद्रा अपस्फीति को के माध्यम से मुद्रास्फीति को कंट्रोल नहीं कर पाए तो समस्या बढ़ जाएगी, मुद्रास्फीति बढ़ जाएगी। ऐसे में मूल्यों की स्थिरता नहीं होगी, मूल्य स्थिर नहीं होंगे, ऊपर बढ़ेंगे कभी नीचे घटेंगे, ऊपर बढ़ेंगे कभी नीचे घटेंगे, ऊपर बढ़ेंगे फिर नीचे घटेंगे, इससे समस्या बढ़ेगी। जब मूल्य स्थिर नहीं होंगे तो इससे देश में, समाज में वित्तीय अस्थिरता की, वित्तीय अशांति की संभावना बनेगी। यानी कि वित्तीय व्यवस्था जो है वो कैसी हो जाएगी, डिस्टर्ब होने लगेगी। क्यों? क्योंकि जब कीमतें ऊपर नीचे बढ़ेंगी और वो ज्यादा बढ़ेंगी तो हमारे पास पैसा कम होने लगेगा, क्योंकि महंगी चीजें खरीदनी पड़ेंगी, डिमांड कम होने लगेगी, क्योंकि इनकम तो बढ़ी नहीं, हमारी तो नहीं बढ़ी लेकिन वस्तुओं की कीमतें बढ़ गई, तो हम कहां से लाएंगे पैसा, समस्या बढ़ जाएगी। तो उससे क्या होगा, बाजार में अस्त व्यवस्था बैठ, बैठ जाएगी।
सब चीजें गड़बड़ होने लगेंगी और हमारा ध्यान कहाँ जाएगा? जो चीज ज्यादा महंगी है उस तरफ ज्यादा ध्यान जाएगा और जो जरूरी है, जो गैर जरूरी चीजें हैं उनको हम इग्नोर कर देंगे। भाई जिसकी जरूरत नहीं है उसको हम इग्नोर करेंगे और जिसकी जरूरत ज्यादा है, जो बाजार में महंगी पड़ रही है, उसकी तरफ भागेंगे। ये ह्यूमन टेंडेंसी है। इसीलिए क्या हो जाएगा, हमारा वित्तीय जो बजट है वो गड़बड़ा जाएगा। हमारा बजट गड़बड़ाएगा तो वित्तीय बाजार का बजट गड़बड़ाएगा। यही है। इसलिए वित्तीय अस्थिरता आर्थिक विकास को कमजोर कर सकती है। जब हमारे पास पैसा नहीं बचेगा तो खुद सोचिए हम क्या प्रोडक्शन करेंगे, क्या काम करेंगे, कैसे करेंगे, अब आप खुद सोचिए। इसलिए हमारा जो आर्थिक विकास है, इकोनॉमिक ग्रोथ है, वो डाउन हो सकता है और डाउन नहीं होना चाहिए। इसलिए बहुत ज्यादा महंगाई नहीं होनी चाहिए। इसी के माध्यम से मौद्रिक नीति संचरण यानी कि सर्कुलेशन, ठीक है ना, मॉनेटरी पॉलिसी भी डिस्टर्ब हो जाएगी, क्योंकि हम उसको मैनेज कैसे करेंगे जब महंगाई बढ़ेगी तो। तो हमारी जो मॉनेटरी पॉलिसी है, मुद्रा को बाजार में संभालने के लिए जिन चीजों का हम इस्तेमाल करते हैं वो डिस्टर्ब हो जाएंगे, ठीक है ना। इसलिए ये समस्या होगी, इसलिए इसका सही स्तर पर लाना बहुत जरूरी है। एवरीबॉडी इट इज ओके, ये ध्यान रखिएगा। इसीलिए चर्चा में हमें पता होना चाहिए अपस्फीति क्या है, मुद्रास्फीति क्या है, उसके प्रभाव क्या पड़ेंगे, तो हमारा टारगेट क्या होता है, ये सारी चीजें। एवरीबॉडी इट्स ओके। चलिए अब यहां पर जो टॉपिक है वो यही है कि ये हमने जब समझ लिया तो यहां पर समझ लीजिए कि संभावित प्रश्न क्या बन सकता है दोस्तों। इस पर देखिए संभावित प्रश्न बनेगा प्रारंभिक परीक्षा के लिए, मुद्रा अपस्फीति के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। नंबर वन, मुद्रास्फीति में मंदी के समय कीमतों को सामान्य स्तर पर लाया जाता है। नंबर टू, मुद्रा अपस्फीति मूल्य स्थिरता को बढ़ावा देती है। नंबर थ्री, मुद्रास्फीति का अधिक होना आर्थिक समृद्धि के लिए लाभदायक है। निम्न में से कितने कथन सही हैं? केवल एक, केवल दो, सभी तीन, उपरोक्त में से कोई नहीं। अब ये आप आराम से लेक्चर को सुनिए, समझिए, उसके बाद बताइए कि आपको कितना समझ में आया है। इसका आंसर आप लोग बताएंगे। आंसर अगर मैं दे दूंगा तो फिर मेरे पढ़ाने का फायदा ही नहीं है। ओके दोस्तों, ध्यान रखिएगा। और इसी में मुद्रा आपका मुख्य परीक्षा का भी प्रश्न बन सकता है। मुद्रा अपस्फीति और मुद्रास्फीति के अंतर संबंधों का विश्लेषण कीजिए और यह हाल ही में चर्चों में क्यों रहा है बताइए। यह आपका मेंस का क्वेश्चन भी है UPSC के। ध्यान रखिएगा, आपके सपने और आपके लक्ष्य से बड़ा कोई चीज नहीं है। मैं उसमें सहयोगी बनना चाहता हूं और StudyIQ आपके लिए उतनी ही बड़ी सहयोगी बनेगी डेफिनेटली। तो आज का TopicToday यही है। अब आप समझ लीजिए, देख लीजिए कि कैसे हमको पढ़ना होता है, ठीक। और मैं बार-बार आपको एक चीज मैं बता रहा हूं, उसको आप समझिएगा दोस्तों, और वो ये है।
कि इस बैच को अगर आप 2024 के लिए सक्सेसफुली बिल्कुल प्रॉपर तरीके से आप अगर अपने लक्ष्य को पाना चाहते हैं तो इस P2I बैच के साथ ज्वाइन करके हमारे अपने पर्सनल मेंटरशिप के साथ जुड़िए और अपनी सफलता को सुनिश्चित कीजिए। मात्र उनतीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये में पूरे एक साल का कोर्स, हर एक सेगमेंट का प्रॉपर तरीके से वर्क, एक एक सेगमेंट पर फोकस, ठीक है ना, विद मटेरियल, इवन आपको यहाँ मेंस के टाइम पीरियड में चार महीने रहने खाने की व्यवस्था सब कुछ हमारे इंस्टीट्यूट के माध्यम से होगी, ठीक है ना। और उसमें पूरा फोकस होगा आपके लक्ष्य की तरफ। सिर्फ रहना खाने की व्यवस्था करना उद्देश्य नहीं है, बल्कि सबसे बड़ा उद्देश्य है आपको अपने पर्सनल गाइडेंस में यहाँ बिठा के पढ़ाना, उसकी एक एक आंसर राइटिंग की चीज देखना, सब कुछ इसमें शामिल है। इसलिए बैच 19 जून से स्टार्ट हो रहा है, बिल्कुल भी समय मत गवाइएगा। एम के लाइव कोड इस्तेमाल करके इसको जल्दी से ज्वाइन कीजिए। Thank you very much all of you.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.